हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं साथियों आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने mobile फ़ोन के ज़रिए Aadhar card को कैसे download कर सकते हो आधार नंबर के माध्यम से, ठीक है। तो सबसे पहले साथियों आपको क्या करना है, अपने mobile स्क्रीन के ऊपर आ जाना है और क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सर्च करना है UID, ठीक है। क्या सर्च करोगे? UID। तो दोस्तों जैसे ही UID search करोगे पहले नंबर पे ही Aadhar card का ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगा। देख सकते हैं W W dot U I D A I dot G O V dot in, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। सर्च करने के बाद साथियों यहाँ पे आपको लैंग्वेज चूज़ करने का ऑप्शन दिया जाएगा। इंग्लिश लैंग्वेज में आप आगे बढ़ सकते हैं, हिंदी में बढ़ सकते हैं, असमिया के अंदर बढ़ सकते हैं। जिस लैंग्वेज में आप कंफर्टेबल है दोस्तों उसमें आप आगे बढ़ सकते हैं। मैं यहाँ पे इंग्लिश लैंग्वेज को चुन लेता हूँ, ठीक है। चुनने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस खुलेगा, पूरा इंटरफेस आपको खुलने देना है। उसके बाद दोस्तों स्क्रॉल करते हुए नीचे आ जाना है। नीचे आने के क्रम में गेट आधार का ऑप्शन सबसे पहले नंबर पे मिलेगा। देख सकते हैं गेट आधार का ऑप्शन मिल गया है। सिंपली साथियों गेट आधार के ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे जाना है और नीचे आने के क्रम में यहाँ पे आपको download आधार का सेक्शन दिख जाएगा। देख सकते हैं download आधार का सेक्शन आपको मिल गया है। सिंपली इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ इस तरह से इंटरफेस खुलेगा, आपको आगे चला जाना है और जाने के क्रम में देखिए download आधार का ऑप्शन आपको मिल जाता है, ठीक है। download आधार के ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद साथियों यहाँ पे देखिए ये पूरा खुल रहा है। यहाँ पे Aadhar card download करने के लिए आपको तीन तीन ऑप्शन दिए गए हैं, एक आधार नंबर का, एक enrollment id का और एक वर्चुअल आईडी का। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आधार नंबर से आप कैसे download कर सकते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको enrollment id से बताऊंगा, फिर आपको वर्चुअल आईडी से भी बता दूंगा, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में मैं फाइनली आपको आधार नंबर से बताने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे देखिए इंटर आधार नंबर आपको लिखा गया है, यहाँ पे आधार नंबर डालना है, यहाँ पे कैप्चा फिल कर लेना है। देखिए कैप्चा आपको यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पे आधार नंबर और कैप्चा फिल कर लेता हूँ। साथियों फाइनली मैंने यहाँ पे आधार नंबर डाल लिया है और कैप्चा भी फिलिंग कर लिया है, ठीक है। अब सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे मैं यहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ। जैसे ही सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं साथियों, जो भी आपका रजिस्टर रजिस्टर mobile नंबर होता है Aadhar card के साथ में, उस mobile नंबर के अंदर आपका टोटल छः डिजिट का ओटीपी आता है। उस ओटीपी को फिर आपको यहाँ पे इंटर करना है, ठीक है। देखिए नीचे आपको यहाँ पे इंटर ओटीपी का ऑप्शन मिल जाता है दोस्तों, तो यहाँ पे ओटीपी को इंटर कर लेना है। चलिए मैं यहाँ पे ओटीपी इंटर कर लेता हूँ।
साथियों, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है do you want to mask Aadhaar. यदि इसके ऊपर आप क्लिक कर लेते हो, देखिए राइट का बटन आपको दिया गया है, यदि इसके ऊपर आपको आप क्लिक कर लेते हो तो आपका जो Aadhar card होगा उसमें मास्क लगा होगा, ठीक है, यानी आपका चेहरा जो है वो नहीं दिखेगा, ठीक है। यदि आप ये चाहते हो तो टिक कर सकते हो, या यदि नहीं चाहते हो तो इसे आपको नहीं टिक करना है। अब दोस्तों फाइनली मैं यहाँ पे ओटीपी को इंटर कर लेता हूँ। साथियों, मैंने फाइनली यहाँ पे ओटीपी इंटर कर दिया है। अब देखिए आपको वेरीफाई एंड download का ऑप्शन मिलता है। सिंपली वेरीफाई एंड download के ऑप्शन ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही वेरीफाई एंड download के ऑप्शन पे आप क्लिक करते हो दोस्तों, आपका आधार download हो जाता है। तो दोस्तों चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ। साथियों, फाइनली मेरा आधार यहाँ पे download हो चुका है। अब देखिए यहाँ पे आधार खुलने के लिए पासवर्ड मांग रहा है, ठीक है, और पासवर्ड यहाँ पे आपको फिल करना है, तब जाकर के आपका Aadhar card यहाँ पे दिखाई देगा, शो होगा, ठीक है। तो दोस्तों देखिए, यदि आपका रेडमी का फ़ोन होगा या सैमसंग का फ़ोन होगा या फिर कोई सा भी फ़ोन उपयोग आप यूज़ करते होंगे, उस फ़ोन के आपको माई फाइल वाला सेक्शन में चल जाना है। माई फाइल में आपका आधार में आधार जो है वो download हो गया होगा। माई फाइल में आप जाओगे दोस्तों तो वहाँ पे download का एक सेक्शन बना होगा, download में आपको चले चले जाना है, वहाँ पे आपका आधार download हुआ होगा और वहाँ पे आपको जाकर के पासवर्ड फिल कर लेना है, ठीक है। अब भाई पासवर्ड क्या होगा वो मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए साथियों, पासवर्ड जो होता है वो आपका, मान लीजिए कि नेम आपका जो है वो सुरेश है, ठीक है। तो आपका, आप क्या लिखोगे, S U R E S H, ठीक है। और आपका डेट ऑफ बर्थ जो है दोस्तों वो आप मान लीजिए कि एक अगस्त उन्नीस सौ अंठानवे, ठीक ना, उन्नीस सौ अंठानवे है। तो ऐसी स्थिति में आपका जो पासवर्ड होगा साथियों वो क्या होगा वो समझने का प्रयास कीजिएगा। देखिए जो आपका नाम है साथियों उसका शुरू का चार डिजिट होता है, शुरू का चार डिजिट, आपका नाम का शुरू का चार डिजिट हो जाएगा, यानी कि एस यू आर ई, ठीक है, ये आपका हो जाएगा पासवर्ड। और इसके अलावे दोस्तों जो डेट ऑफ बर्थ का जो लास्ट है ना चार डिजिट उन्नीस सौ अंठानवे है, उन्नीस सौ अंठानवे यहाँ पे आपका पासवर्ड हो जाएगा। तो सिंपली पासवर्ड के अंदर आपको एस यू आर ई उन्नीस सौ अंठानवे लिख देना है। लेकिन ध्यान आपको ये रखना है साथियों कि जो एस यू आर ई आप लिखोगे ये कैपिटल लेटर में होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे ऐसा नहीं कि पहला वाला कैपिटल में आपने लिख दिया, बाकी तीन अक्षर जो है वो स्मॉल लेटर में आपने लिख दिया। तो आपको चारों अक्षर जो है वो कैपिटल लेटर में लिखना है और उसके बाद डेट ऑफ बर्थ का जो लास्ट का चार डिजिट होगा, यानी मान लीजिए कि आपका 2001 में जन्म है या फिर उन्नीस सौ पंचानवे में है, तो लास्ट में आपको उन्नीस सौ पंचानवे कर देना है या 2001 कर देना है, ठीक है। पासवर्ड जैसे ही फिल करोगे दोस्तों आपको ओके का यहाँ पे बटन दिया गया है, देख सकते हैं यहाँ पे आपको ओके का बटन दिया गया है। इस ओके वाले बटन के ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे साथियों आपका आधार जो है वो आपको download हुआ दिखाई दे देगा। उम्मीद करते हैं साथियों आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर कोई दिक्कत रह गया हो तो कमेंट बॉक्स में पूछे, मैं आपको अवश्य रिप्लाई करूंगा। मिलते हैं साथियों अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।